असलाम आलेकुम रहमतुलाही वबारकातू नाजरीन उम्मित करता हूँ आप सब खेरी हो ताफित के साथ होगे आए इंशालला जवजल आज की इस वीडियो में उर्दू कोर्स का पार्ट नंबर 18 इंशालला जवजल पढ़ेंगे और चुके पार्ट नंबर 16 से यह जो तरह बाच्चित होती है ठीक है इस तरह चोटी बच्ची से गुफ्तगो इसी तरह जनरल इस्टार पर गुफ्तगो किस तरह हुई तो यह तमाम आगर आप पेरिग्राफ दिखना चाहते तो पार्ट नंबर 16 और 17 दिख लिजी इसमें काफी अच्छा नो ले जाए और उर् यह चोटी यह फिर बड़ी यह इसी तरह पेश और वाओ का जो साउंड होता है या और जेर का जो साउंड होता है वो तमाम मश्क और इसके साथ साथ तन्वीन जो आती है और नुन को कब मीम से पढ़ते हैं यह तमाम मश्क पार्ट नंबर 1 से लेकर मश्क यानि यह जो प् और से उसे मुकमल तोर पर दिखे ता आपको अर्दू में मतलब काफी आसानी होगी और इंशालला अर्दू को उसके बाद भी इस चैनल पर जो अर्दू की किताबे कंटीन्यू थी उनको कंटीन्यू वापस से किया जाएगा ता यह आज का जो सबक है वो शुरू करते हैं ब हो तो यह पड़ा हो याद रहेगा ता आप उसे लिख भी सके तो देखिए सबसे पहले क्या लिखा है असलाम वालाइकुम चुक्छे हमारे मतलब मजभब में यही तालिम दी जाती है कि सबसे पहले कलाम से पहले सलाम ठीक है तो यह सलाम की आप सलाम का जाब वालीकुम सल गादव देखेए आज़े आपके बड़े भाई हैं देखेए केस्चन मारक इस तरह आता है ना पुछने के तोर पर जो पुछा जाता है सवाल या निशान इसको कहते है उर्द में सवाल या निशान केस्चन मारक प्रशनाची ना ठीक है तो क्या है आपके बड़े बाई है ये दोस्त के घर पर गुफ्तगु इस तरह बाची तो पूछ रहे है ठीक है तब वो जवाब दे रहे है जी नहीं वो बाहर गए है ठीक है बाहर गए है गर से बाहर कहीं गए होगे इसी तरह आगे वापस से पूछ रहे है के और चोटे बाई ठीक है बड़े बाई का तो पूछ लाप कर रहे हैं के तहने बड़े बाई है चले नहीं है तो चोटे बाई इस तरह चोटे बाई के चनमार्क सवाल या निशान तो कह रहा है कि वो पढ़ाई देखे पेड़ेहा पढ़ाई में मसरूफ है पढ़ाई में देखे मसरूफ ये अर्दू लब्स मतलब इस तरह इस्तेमाल होता है कि किसी चीज़ के अंदर मतलब कि मश्गूल होना बिजी रहना है पढ़ाई में बिजी है या पडाय में लगए हुएς ठीक है मस्यूफ है उसकाम में व्यस्त है तैके थे तो पडाई में मस्यूफ है इस तरह आपके वालीद कहा है देखे कहां में हां में गुनना है ठीक है यह तमाम आसबा का हमने पल छुके यह पार्ट नंबर शायद 10 या 11 में गाली बनी है हमने पड़ा गुन्ना वाला सबक कि आपके वालिद कहां है हाँ है या और गुन्ना क्योंकि बड़े लोगों के लिए और जो इज़त देनी होते तो उसमें है आता है इस तरह जवाब कि वो बहन बेहानून बहन यानि सिष्टर के गर गए है अब पुझ रहे है आपकी वालिदा यानि चले वालिद साब का तो पुझ रहा है लेकिन अब आपकी वालिदा वालिदा माने मदर मा ठीक है तो आपकी वालिदा कहा है तो कह रहे है वो सबजी देखे सीन बाज आया सबजी लाने बाजार गई है बाजार अभी ज़ा से आएगा बाजार गई है गुन्ना के साथ अब बता रहे के आज ठेके अली परमद आज आप आफिस देखे अली परमद आफिस इंगलिश में हम क्या बूलते हैं उर्दू हिंदी में मतलब हिंदी और इंगलिश गुजराती में ओफिस कहते हैं न काम ओफिस लेकिन उर्दू में इसी तरह रहेगा ओफिस भी बोल सकते हैं लेकिन लिखने में तो इसी तरह रहेगा आफिस इस तरह कालेज भी इसी तरह आता है ना कालेज call में call आता है ठीक है तो آफिस नहीं जाओगे क्या पूछ रहे मतलब दोस्त एक दूसरे से कि आज आप आफिस नहीं जाओगे क्या? यहनि क्या आफिस नहीं जाओगे? सवर या निशान पूछा जा रहे है क्यों नहीं मतलब हाँ जाओंगा किताने कि यह कम नहीं करो जो कुँ नहीं करूँगा? इस तरह क्यों करूँगा? यह नहीं कहते हैं, आज है, आप आप अधिस नहीं जाओगी है? क्यों नहीं चाहूंगा? लूबब दोस्त ज़स जब दे रख देखे Looking Last color में जब अलग होते हैं तो सी यू बाई लेटर इस तरह अलफाज यूस किये जाती इंग्रिस में लेकिन हमें उर्दू में क्या बोलना है या तो सलाम ही कर दीजिए या तो दूआ में या दिया फिर ये खुदा हाफिज और सामने वाला जो है वो अल्ला हाफिज खुदा हाफिज आपने सुना होगा इस तरह कहा जाता है बहुत अच्छे अलफाज है इनको यूस करते रहना चाहिए अब देखे इस तरह बाग में देखे बाग घाईन आएगा ना बाग में यही सब याद रखना पड़ेगा आपको ठीक है पड़ा तो लेंगे आप घाईन और गाफकाई की साउंड है लेकिन लिक्ने में तकलिफ हो सकती है ठीक इसलिए लेटर पर भी तवज्ज़ देखे को हाँ पर कौन सा लेटर यूज होता है बाग में घाईन आता है बाग में ठीक है बाग यानि गाडण बागी चाह देख़गा आप वहापर अभी पहले असलाम उर्यकूम अब जवाब दिया जा रहा है उर्यकूम सलाम बेखी अब आगे पूछ रहे दुसरे साब एकसे कि आपकी at तबियत कैसी है आपकी तबियत कैसी है तो अब वो भी पूछ रहा है आप कैसे है आप कैसे है वो जवाब दे दिया होगा अच्छी है तो वो भी पूछ रहा है आप कैसे है आप कैसे है तबियत ही पूछा जा रहा है अब बता रहा है कि ताजा दम होने के लिए बाग की सेर जरूरी है अब देखे ताजा दम यानी फ्रेश फिलिंग कहते है ना बाहर की जो ताजा हवा होती है दम हवा ताजा हवा खाने के लिए बाग की सेर बाहर जो फ्रेश फिल जो महसुस होता है अच्छा दिमाग एक दम फ्रेश हो जा इस तरह बाहर का जो तापमान और बाहर क जो बार की जो हवा होती है वो खाने से मतलब बागे की वो खाने के लिए बागे की सेर है सेर यानि तफ्री करना तफ्री यानि सेरो तफ्री करना है यह भी फिरना गुमना ठीक है तो सेर करना यानि कि क्या गुमना जरूरी है इस तरह वो देखिएगा वो देखिए गुलाब और गुले लाला ये भी मतलब बागीचे में एक ट्री होते है गुलाब के गुलाब ही की तरह मतलब के गुले लाला लाला जार क्याता है तो वही बागीचे में ये फूल होते है ठीक है तो वो देखिए गुलाब और गुले लाला गुलाब रेड कलर अपने देखा हूगा, रोस, छीक है, तो ये गार्डन में, मतलब, share कर रहे है, अब दिखा रहे हैं, उनको, कोई देखिये, अब दूसरे फुल भी दिखा हूगा, वो, देखिये, वो, दूर के लिए, ना, तो वो कहता है, वो, देखिये, यासमीन, यासमीन और सूरज मुख सूरज मुखे आपने देखा वह गा बीच में गोर आता है और आसपास पिली-पिली मतलब पिले रंग की य्जला कलर की पत्तिया आती इस तरह गोल-गोल गोल इसको सूरज मुखे कहा अब देखे, सुबह का समा कितना सुहाना है, समा में यानि माहूल, कहते हैं या आज का जो समा है, अभी जो समा है, इस तरह सुबह का समा, यानि सुबह का जो माहूल है, कितना सुहाना है, सुहाना तो आप समझ गए बिल्कुल, मतलब ब्यूटिफुल, अच्छा माहूल है मत इस तरह आगे माली काफी माली यानि जो घारडनर जिसको कहा जाता है जो घारडन में मतलब के चौकी करता है घारडन की इफासद करता है बाग में ठीक है इसको माली कहा जाता है तो माली काफी बुड़ा है ठीक है इस तरह दूसरे साब कर रहा है बड़ा महनती है बड़ा महनती यानि मैनत करने वाला इसके साथ उसका बेटा है उसके साथ होगा कोई तो पूछ रहे हैं उसके साथ उसका बेटा है क्या आप रोजाना यहां आते हैं दो दूसरे दोस्त है वो पूछ रहे हैं कि आप रोजाना यानी बाग में आते हैं यहां आते हैं देखिए गुन्ना के लिए यूज़ होता है ना आते हैं हाया और गुन्ना क्योंकि तहसिब के लिए बड़े हैं इसलिए पूछने के लिए यह जो तीसरा कनवर्शिशन है और तीसरा जो हमरा पेरिग्राफ है वो मालकिन जो घर की मालकिन होती है ठीक है लेडिस और खादिमा खिदमत करने वाली जो होती है काम करने वाली बाई जिसको का जाता है तो मालकिन और खादिमा की गुफ तो गो यानी बादचित देखे आगे उसका जो नाम होगा वो पहले बता रहे के कमला सफाई हो गई नहीं म मार पूछ रहें साहब का कमरा साफ किया वाप पहले यह भी पुछा फिर के साहब या उनके जो हस्बेंड होगए हुए साहब का कमरा साफ किया ठीक है तागे कालीन को छत पर ले चत पर ले जाओ और ये कुरसियां हटाओ ये कुरसियां हटाओ ठीक है ये तस्वीर तस्वीर है लेकिन देखे या और गुन्ना तो क्या पढ़ेंगे तस्वीरें ज्यादा है ना तस्वीरें साफ करो इस तरह फरनीचर देखे फारो फर नून या नी फरनीचेरो फरनीचर खराब नहूँ फरनीचर खराब नहूँ अब आगे देख भाल कर काम करो कहते हैं ध्यान रखकर तवज्जों के साथ है ना बिल्कुल कंसेंटेशन के साथ यानि वही देख भाल कर यानि देख कर काम करो कुछ अब कैसे देख भाल कर काम करो वह भी बता रहे कि फर्ष को फर् रगल रगल कर साफ करू ठीक है कलीन करू इस तरह कांच का कोई बरतन तूटने न पाए कांच का कोई बरतन तूटने न पाए देखा आगे सब काम एहतियात से करो सब काम किस से करो एहतियात से करो यानि एहतियात का माना होता है ध्यान रखना मौताद होना एहतियात यानि ठीक है कहते हैं एहतियात करनी चाहिए हमें लफस राह पर चलते वक एहतियात करें सड़क पर चलते वक एहतियात करें यानि ध् बिल्कुल आप अपने जहन को हाजिर रखे चीक है इस तरह आगे वो जवाब दे रही है खादीमा के आप मुटमईन रहे कहते हैं मुटमईन माने खुश आप इतमिनान बक्ष रहें मुटमईन का माना होता है ठीक है आप इससे tension ना ले मतलब मेरे काम से आप मुतमाइंदा है आप खुश रहें ठीक है मुझ पर आगे बता रहें कि मुझ पर यानि वो खादीमा करें मुझ पर बरोसा करें मेरो पर depend करें यानि कि मैं कुछ नुक्सान नहीं करूंगी काम जो है वो सही से कर दूंगी अब जो रहेंगे डाक्टर से गुफ्तगू एक ये परेग्राफ और बुक डिपो पर बुक इस्टोर जो होता है वो